मुंबई एयरपोर्ट पर खड़े विमान के आगे जल गया ट्रैक्टर। बताया जा रहा है कि Air India की फ्लाइट एक छह सौ सैंतालीस Mumbai जामनगर को Pushback देने वाले वाहन में अचानक आग लग गई। उस वक्त विमान पर पिचासी लोग सवार थे। हादसे के वक्त Airport पर अफरा तफरी मच गई। हालांकि Airport प्रशासन ने मुस्तैदी दिखाते हुए आग को जल्दी से बुझाया। इस दौरान फ्लाइट को भी कोई नुकसान नहीं पहुंचा। मुंबई एयरपोर्ट पर सोमवार को बड़ा हादसा टल गया। यहां यात्रियों से भरी फ्लाइट को Pushback देने वाले वाहन ट्रैक्टर में अचानक आग लग गई। यह हादसा वी दो छह आर स्टैंड पर हुआ। वाहन को Mumbai से जामनगर जाने वाली फ्लाइट को Pushback देना था। वाहन में आग लगने की वजह का पता नहीं चल पाया है। बताया जा रहा है कि Air India की फ्लाइट एक छह सौ सैंतालीस Mumbai जामनगर को Pushback देने वाले वाहन में अचानक आग लग गई। उस वक्त विमान पर पिचासी लोग सवार थे। हादसे के वक्त Airport पर अफरा तफरी मच गई। हालांकि Airport प्रशासन ने मुस्तैदी दिखाते हुए आग को जल्दी से बुझाया। इस दौरान फ्लाइट को भी कोई नुकसान नहीं पहुंचा है। विमान ने बारह दशमलव शून्य चार बजे उड़ान भरी।